Hello everyone, today's topic is summary of the Mother's Day by J B Priestley. ये आपकी बुक जो Snapshot है क्लास प्लस वन की, इसका चैप्टर फिफ्थ है। तो आज जो है हम इसकी समरी डिस्कस करेंगे। So let's have look at its summary. ये चैप्टर जो है जे बी जे प्ले है जो जे बी प्रीस्टली द्वारा लिखा गया है। जे बी प्रीस्टली एक English novelist, playwright, screen writer, broadcaster, social commentator रहे हैं। आ, ये चैप्टर हमारे जो है मदर्स को डेडिकेटेड है कि कैसे एक जो मदर है अपना जो है सुबह से लेकर शाम तक घर के सारे काम करती है अपने हस्बैंड, अपने जो है चिल्ड्रन को हैप्पी रखने के लिए, लेकिन फिर भी उनको कोई भी रिस्पेक्ट नहीं मिलती है। इस लेसन के अंदर जो पांच करेक्टर हैं वो है मिसेस एनी पियर्सन। ये एक सबमिसिव नेचर की वुमेन होती है, दब्बू किस्म की वुमेन होती है और दिन से सुबह से लेकर शाम तक घर का सारा काम करती है और लेकिन फिर भी इसके जो हस्बैंड और चिल्ड्रन हैं वो थॉटलेस हैं। जॉर्ज पियर्सन इसके हस्बैंड हैं मिसेस एनी पियर्सन के। Doris Pearson Mrs Annie Pearson की डॉटर है। साइरल इनका जो एक लड़का है और Mrs Fitzgerald Mrs Annie Pearson की नेबर है। प्ले की सेटिंग में दोनों जो वीमेन हैं ये टेबल के अपोजिट बैठी होती हैं, ये डिस्कस कर रही होती हैं, ये जो है कार्ड प्ले कर रही होती हैं। तो जो मिसेस फिट्जराल्ड जो मिसेस एनी पियर्सन की नेबर है, ये एक फॉर्चून टेलर होती है। तो वो उसका भविष्य देखकर बता रही है कि नहीं, आपको अपने पाँव पे खड़ा होना होगा, आपको जो है आपको अपने जो बच्चों को, अपने पति को बताना होगा, अदरवाइज़ आपको अपनी फैमिली का बॉस बनना होगा। लेकिन जहाँ पे मिसेस एनी पियर्सन कहती है कि नहीं, मैं ऐसा नहीं कर सकती, ये मेरे बस का काम नहीं है। मिसेस एनी जो पियर्सन है बेसिकली सबमिसिव नेचर की वुमेन होती है और लेकिन दूसरी तरफ जो मिसेस फिट्जराल्ड है ये बोल्ड और कॉन्फिडेंट लेडी होती है। इसकी जो नेचर है बोल्ड हमेशा होती है और जो है खुले विचारों वाली लेडीज़ होती है। मिसेस पियर्सन कहती है कि मुझे अपने बच्चों से और पति से बहुत प्यार है। वो अपने घर के सारे कार्य करती है सुबह से लेकर शाम तक, लेकिन बच्चे उसका कोई भी जो है अपनी माँ माँ का नोटिस नहीं लेते हैं। They took no notice of the mother. वो उसको एक सर्वेंट की तरह ट्रीट करते हैं। मिसेस पियर्सन की जो नेबर थी मिसेस फिट्जराल्ड, वो एक जादू जानती थी, तो वो उसको जो है अन वो खुश हो, नहीं खुश होती है, अनहैप्पी फील करती है वो मिसेस एनी पियर्सन की मिजरेबल कंडीशन देखकर। वो डिसाइड करती है कि मिसेस एनी पियर्सन के फैमिली को जो है लेसन सिखाया जाए, तो वो अपने मैजिक के द्वारा जो है अपनी पर्सनैलिटी चेंज कर लेती है मिसेस इन पियर मिसेस पियर्सन के द्वारा। दोनों जो लेडीज़ हैं इनकी पर्सनैलिटी चेंज हो जाती है। पर्सनैलिटी का मीन्स जहाँ पे ये है कि जो मिसेस पियर्सन है उसके अंदर अब जो है मिसेस फिट्ज़जेराल्ड की पर्सनैलिटी आ जाती है और मिसेस फिट्ज़जेराल्ड के अंदर मिसेस एनी पियर्सन की पर्सनैलिटी आ जाती है। तो हुआ क्या अब, क्योंकि अब मिसेस पियर्सन के अंदर मिसेस फिट्ज़जेराल्ड की पर्सनैलिटी आ गई है तो मिसेस पियर्सन जो है अब बोल्ड और कॉन्फिडेंट बन जाती है और मिसेस फिट्ज़जेराल्ड जो है ये मीक और सबमिसिव नेचर आ जाती है। इसकी जो अब नेचर है ये विनम्र हो जाती है। आ, तो फिर आ, अब जो है जहाँ पे मिसेस पियर्सन जिसके अंदर अब मिसेस फिट्ज़जेराल्ड की पर्सनैलिटी है वो मिसेस फिट्ज़जेराल्ड को कहती है जिसके अंदर अब मिसेस पियर्सन की पर्सनैलिटी है कि आप मेरे घर चले जाओ, आपको आज जो है आपका दिन वहाँ पे बहुत अच्छा रहेगा, अब मुझे है जो है आप, आप आपके बच्चों से निपटने दो। तो वो जो है उसको अपने घर भेज देती है मिसेस पियर्सन मिसेस फिट्ज़जेराल्ड को। तो मिसेस पियर्सन अब जिसके अंदर मिसेस फिट्ज़जेराल्ड की पर्सनैलिटी है, अब देखिए तो कैसे ट्रीट करती है आ, है जो अपने फैमिली मेम्बर से। तो सबसे पहले जो है मिसेस पियर्सन की डॉटर आती है डोरिस। वो डोरिस जो है अपनी माँ को पूछती है कि आ, आज उसकी जो माँ ने उसके लिए कोई भी खाना नहीं बनाया। वो बड़ा हैरान होती है। डोरिस देखती है कि उसकी माँ जो है पफिंग कश ले रही होती है, तो स्मोकिंग कर रही होती है। उसने अपनी माँ को कभी स्मोकिंग करते हुए नहीं देखा था। डोरिस कहती है कि माँ मेरे लिए चाय तैयार है। वो कहती नहीं, अगर तुम्हें, मैंने अपने लिए चाय बना के पी लिया, अगर तुम्हें अच्छा लगे तुम खुद बना लो। तो डोरिस कहती है कि क्या माँ आपने मेरी जो है येलो आयरन ड्रेस है, आ, सिल्क ड्रेस है, इसको आपने जो है आयरन कर दिया है? तो आ, कहती नहीं मैंने नहीं किया है, मुझे आप खुद कर लीजिए। वो यहाँ पे जो है मिसेस पियर्सन जिसके अंदर मिसेस फिट्ज़जेराल्ड की पर्सनैलिटी है, वो अपने बॉय, उसका जो बॉयफ्रेंड होता है उसका भी मजाक उड़ाती है। कहती है कि अगर मैं तुम्हारी उम्र में होती तो मैं कभी भी इस तरह से लड़के से जो है अपना जो है उसको अपना जो है फ्रेंड नहीं बनाती। वो उसको हाफ विटेड और बक टीथ कहती है। कहती है उसकी जो है मंद बुद्धि वाला है और उसके हिरन जैसे दांत हैं। लेकिन डोरिस को उसका जो व्यवहार है वो सहन नहीं कर पाती है इस इस तरह के व्यवहार को। फिर इसके बाद जो है सेरेल आता है, उसका जो ब्रदर होता है डो, डोरिस का, तो ये एनी मिसेस एनी पियर्सन का बेटा है। अब ये आता है, ये भी चाय के लिए पूछता है। माँ कहती नहीं मैंने चाय नहीं बनाई है, अगर तुम्हें चाहिए तो तुम्हें खुद बना लो। फिर कहता है कि माँ जो है आपने मेरी जो शर्ट है उसको क्या आपने मेंड कर दिया है? वो नहीं, कहती अभी जो है मुझे मेंडिंग अच्छी नहीं लगती है तो मैंने नहीं की, अगर आप खुद कर सकते हैं। तो डोरिस कहता है कि नहीं माँ मैं तो आठ घंटे काम करता हूँ, आप इतना काम भी नहीं करते। वो माँ कहती है कि मेरे आठ घंटे हो गए हैं और मैं भी अब दिन में, अभी मैं भी एक वीक में चालीस घंटे ही काम करूँगी और मेरे भी जो हैं दो दिन अब जो रेस्ट के होंगे, उसके बाद थोड़ा बहुत खाना बना दूँगी या आपका थोड़ा सा काम कर दूँगी, वो भी तब अगर आप मेरा धन्यवाद करेंगे और रिस्पेक्ट से मेरा आदर सत्कार करेंगे, नहीं तो मैं भी किसी होटल में क्लैरिडन के अंदर जो है खाना खाने जाऊँगी।
तो इससे जो है सायरल बड़ा हैरान होता है। अब दोनों बहन भाई आपस में डिस्कस करते हैं, कहीं ऐसा तो नहीं हो गया कि उनकी माँ को कहीं चोट लगी है या हैज़ she gone वार्मी, क्या वो सथिया गई ही है। तो माँ को पूछते हैं, माँ कहती है अगर आप ऐसा कहोगे तो मैं आपको सचमुच में हिट कर दूंगी, तो आप ऐसी बातें कहना बंद कर दो। अब इतने में क्या होता है कि उनके जो फादर हैं जॉर्ज पियर्सन आ जाते हैं। अब दोनों बच्चे मंद मंद मुस्कुराते हैं क्योंकि कहते हैं अब देखते हैं हम भी तमाशा देखने के लिए, हमने भी दो टिकटें ले ली हैं आज, तो आज हम कहीं बाहर नहीं जाएंगे, अब देखते हैं कि हमारे पापा के साथ आज क्या होता है। तो इतने में जॉर्ज पियर्सन आते हैं। वो, अ, जो कहते हैं कि आज उन्होंने मिसेस पियर्सन को प-, देख, जब आते हैं तो देखते हैं कि मिसेस पियर्सन स्टाउट ले रही होती है, ड्रिंक कर रही होती है। उन्होंने कभी भी मिसेस पियर्सन को स्टाउट कर, अ, जो है ड्रिंक लेते हुए नहीं देखा था, तो वो बड़े हैरान होते हैं। वो कहते हैं कि आप इस समय ड्रिंक ले रहे हो। वो कहती क्यों, मैं ड्रिंक नहीं ले सकती? तो कहते कि मैंने तो कभी आपको ले, लेते नहीं देखा या दिन के समय में। कहती हाँ चेंज, मैं भी अपने लाइफ में कुछ चेंज चाहती हूँ, लेकिन, अ, जहाँ पे जॉर्ज पियर्सन कहता है कि मुझे जो है चेंज अच्छा नहीं लगता है। तब वो वहाँ पे जॉर्ज पियर्सन मिसेस, अ, जो है पियर्सन को बताता है कि आज जो है आज क्लब के अंदर एक स्पेशल पार्टी है, तो इसलिए आज मुझे चाय नहीं चाहिए। तो वो मिसेस पियर्सन कहती है कि मैंने तो चाय पहले ही नहीं बनाई है। तो ये बात सुनकर वो एंग्री हो जाता है, अ, जो है जॉर्ज पियर्सन कहता है कि आपने मेरे लिए ये चाय नहीं बनाई है। तो मिसेस पियर्सन उसको पूछती है कि क्या आपने क्लब में भी इस तरह की कभी बात की है? आप क्लब में आपको अगर आपने वहाँ पे आपको कोई सामान चाहिए और आपको सामान नहीं चाहिए और वो कहते हैं कि हाँ, आ, आपको, आ, ये, आप नाराज़ हो जाते हैं कि मुझे ये सामान चाहिए, तो क्या आपने क्लब में भी इस तरह का व्यवहार किया है? तो she tells him that the people at the club laugh at him and called him Pompey Ompy Pearson. वो उसने उसको बताया कि जो क्लब के अंदर लोग हैं वो उसके ऊपर हंसते हैं और उसको पोम्पी ओम्पी, अ, भड़कीला मुटीला पियर्सन कहते हैं। सारे जो फैमिली मेम्बर हैं, अ, इस तरह का जो व्यवहार देखकर वो हैरान हो जाते हैं, अ, मिसेस पियर्सन का, वो सारे एक तरह से डर जाते हैं। अ, इस तरह सो और तभी जब वहाँ पे क्या होता है, अ, जब प्ले के एंड के एंड में, अ, मिसेस फिट्जरेल्ड आती है, जो, अ, इनफैक्ट मिसेस पियर्सन के, जिसके अंदर मिसेस पियर्सन की पर्सनैलिटी है, वो इस तरह का जो व्यवहार है जो, अ, उसके फैमिली मेम्बर्स का वो सहन नहीं करती है। वो मिसेस पियर्सन को, अ, जिसके अंदर अब मिसेस फिट्जरेल्ड की पर्सनैलिटी है, वो कहती है कि अब हमें पर्सनैलिटीज चेंज कर लेनी चाहिए। तो वो कहती है ठीक है हम कर लेते हैं। तब उन्होंने अपनी जो है पर्स-, अ, जो है उनके फैमिली मेम्बर्स को भेज दिया, अ, एक कमरे में, फिर उन्होंने अपनी पर्सनैलिटी चेंज कर ली। तो लेकिन जहाँ पे, अ, जो है।
मिसेस फिट्ज़जेराल्ड अब पर्सनैलिटी चेंज करने के बाद मिसेस जो फिट्ज़जेराल्ड है वो मिसेस पियर्सन को पक्का कर देती है कि कहती कि अब आपने अपने बिहेवियर पर पक्का रहना है, कायम रहना है, आपने कोई भी क्षमा या सॉरी नहीं मांगनी है, अदरवाइज़ हमने जितनी भी मेहनत की है ये सारी बेकार हो जाएगी। आप कहती इनको आज जो भी आदेश देंगे ये सारा काम करेंगे, आप चाहे इसका परीक्षण कर लेते हैं। तो मिसेस फिट्ज़जेराल्ड पूछती है कि आप आज अपनी फैमिली मेम्बर से क्या करवाना चाहते हैं। वो कहती मैं चाहती हूँ कि आज जो है, अ, खा-, रात का सपर जो श-, खाना है, अ, ये बच्चे बनाएं और मैं इनके जो हैं, अ, मिसेस, अ, मिस्टर जो, हाँ, जॉर्ज हैं, इनके साथ जो हैं, अ, मैं आज जो है एक रम्मी की गेम खेलूँगी। तो बोलती ठीक है वो ऐसा करेंगे। तब वो मिसेस फिट्ज़जेराल्ड चली जाती है, लेकिन एक बार उसको श्योर कर देती है कि अब आपने जो है, अ, अ, इनसे कोई क्षमा नहीं मांगनी है, आपने इनको स्ट्रिक्टली ऑर्डर देना है और इनसे जो है, त-, अ, नहीं तो सारी जो हमारी मेहनत है ये बेकार हो जाएगी। तो उसके बाद जो है स-, सारे फैमिली मेम्बर्स आ जाते हैं। तो मिसेस पियर्सन उनको कहती है कि आज जो है बच्चों को बोलती है कि आज जो है, अ, सारेल और जो डोरिस है ये खाना बनाएंगे और जो है मैं आज जॉर्ज पियर्सन के साथ, अ, रम्मी की गेम खेलूँगी, खेलूँगी। तो सारे बच्चे खुशी हो जाते हैं और जॉर्ज पियर्सन भी उसकी बात को मान लेते हैं। और प्ले के अंत में जो सारे फैमिली मेम्बर हैं वो, अ, जो हैं अपनी जो है मिसेस पियर्सन के इर्द गिर्द इकट्ठे हो जाते हैं। तो this was the ending of the play. तो इस प्ले के अंदर एक बड़ा क्लियर सा मैसेज है कि women need also rest and entertainment. Women को भी रेस्ट की ज़रूरत है, एंटरटेनमेंट की ज़रूरत है। ऐसा नहीं, we should not treat them, uh, like servant. उनको हमें है जो सर्वेंट की तरह ट्रीट नहीं करना चाहिए। Rather we should help them, uh, women, uh, in their household work. उनके घर के काम में हमें मदद करानी चाहिए। सो इस जो है आप इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करेंगे, शेयर करेंगे और सब्सक्राइब करेंगे ताकि इस तरह के जो है वीडियो बनाने की मुझे मोटिवेशन मिलती रहे। So have a nice day.